हेलो एवरीवन, सो मेरा नाम है अमित रंजन और आज हम एक नए PhD पोजीशंस के बारे में बात करेंगे। Basically institute of institute of nano science and technology, ये इस इंस्टीट्यूट ने अपने PhD के फॉर्म्स जो हैं वो रिलीज कर दिए हैं। तो आइए बात करते हैं इसके बारे में। ये थोड़ा सा अलग सा होगा जो आप ट्रेडिशनल, मतलब अभी जो आजकल आप किए जा रहे हो ना, जैसे कि आप ऑनलाइन जाते हो, ऑनलाइन अप्लाई करते हो, फिर आपने मतलब रजिस्ट्रेशन वगैरह सब करते हो, यहाँ पे थोड़ा सा अलग है। तो क्या प्रोसेस है, कैसे आपको अप्लाई करना है और क्या करना है, इसके बारे में बात करते हैं इस सेशन में। तो प्लीज <clears throat> ऐसे और वीडियोस के इन्फॉर्मेशन के लिए प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें जहां पे आपको क्लासेस के लिंक्स या फिर आपको ऐसी वीडियोस के लिंक्स जो है वो टाइम पे मिलते रहेंगे। ठीक है, तो ये जो आपका इंस्टीट्यूट है that is basically an autonomous research institute of department of science and technology government of India. Basically DST जो है वो इसको मैनेज कर रहा है। This institute is in Mohali शायद, है ना, हाँ शायद this is in Mohali, INST के नाम से जाना जाता है ये। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं यार, और फॉर्म वगैरह कैसे फिल करने हैं, क्या क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। उससे पहले अगर आप JEST 23 की तैयारी कर रहे हो जो कि आपका ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च को होने वाला है, तो उस एग्जाम के लिए अनअकैडमी पे प्रिपरेशन चल रही है। ये क्लासेस बिल्कुल फ्री हैं, मैं और सुरभि मैम दोनों मिलकर ये क्लासेस ले रहे हैं, तो भाई आप इन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेके, या फिर अभी ये जो क्लासेस है ना, ये जो JEST वाले ये बिल्कुल फ्री होंगे। ठीक है, प्लस सब्सक्रिप्शन आपको चाहिए CSIR के अगर क्लासेस आप लोगे तो उसके लिए आप प्लस सब्सक्रिप्शन जो आप ले सकते हो। ठीक है, अभी अनअकैडमी के सारे सब्सक्रिप्शन में ट्वेंटी परसेंट का ऑफ चल रहा है। यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कि अगर आप जून 23 को अगर टारगेट कर रहे हो CSIR, जो कि अभी होने वाला है, जिसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, उसका फॉर्म वगैरह वो आप देख लेना, ऊपर लिंक आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आपको मिल जाएगा, या फिर इसी चैनल पर सर्च कर लेना, आपको CSIR का पूरा डिटेल में मिल जाएगा, फॉर्म कैसे भरना है, क्या क्या करना है, सारी चीजों के डिटेल जो है CSIR का आपको वहां पर मिल जाएगा। तो भाई इसके लिए you have to pay only seven thousand, और आपका CSIR अगर आप दिसंबर को टारगेट कर रहे हो for that you have to pay only fourteen thousand nine hundred sixty. सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे देखो लाइव क्लासेस चलती है और यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स अवेलेबल हैं। सिर्फ ये नहीं होता कि आपको बैच एक अलॉट कर दिया गया, उसी बैच में जितने क्लासेस आपको होंगे वही करने। आप किसी भी टीचर की क्लास जो है बहुत आराम से जाके कर सकते हो, उसके लिए कोई एक्स्ट्रा पेमेंट वगैरह कुछ भी नहीं करना। किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो, किसी भी टीचर से बात कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो क्लास में आराम से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बातें हो गई भाई। और सिंपली आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी हमारे JEST के फ्री क्लासेस जो है उनको एक्सेस कर सकते हो। ये फ्री क्लासेस होते हैं, ये बहुत सारे रिकॉर्डेड होंगे और अभी लाइव भी चल रहे हैं, तो उनको भी आप साथ में अटेंड कर सकते हो। वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। तो देखो यार, जब आप इसकी वेबसाइट पे जाओगे सबसे ऊपर में एक्सट्रीम टॉप पे आपको दिखा, दिखा होगा यहाँ पे वी आर हायरिंग करके आया होगा। ठीक है, जब आप आई INST की मतलब INST की जब वेबसाइट खोलोगे ना, तो यहाँ पे आपको दिखेगा वी आर हायरिंग. तो जब आप वी आर हायरिंग पे जाओगे ना, तो आपको वहां पे PhD ओपनिंग्स जो है वो आपको शो होगी। तो ऐसे कुछ दिखेगा आपको PhD program that is for August 23 session के लिए। ठीक है, तो इसका जो देखो ध्यान रखना इसका कि आपका PhD डिग्री जो होगा that will be awarded by IISER Mohali. ये आपका आइजर मोहाली जो होगा ये इसको ये देगा। ठीक है, अच्छा <clears throat> PhD प्रोग्राम वगैरह में यहाँ पे आपका एडमिशन होने वाला है। और ये इंस्टीट्यूट जो है that is in Mohali, हाँ मैंने सही बोला था, ठीक है। अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो आप यहाँ पे इसके लिए आपके पास एमएससी होनी चाहिए, एम फार्मा, बीट एम टेक और इन बेसिक और अप्लाइड साइंसेस, इंजीनियरिंग और related area, students who have appeared for the final year. अगर आप फाइनल सेमेस्टर का एग्जाम दिए हुए हो, ठीक है, अभी अगर आप देने वाले हो अभी जून जुलाई में, मतलब अप्रैल मई तक, तो भी आप इसके लिए बहुत आराम से एलिजिबल हो। अगर आपका फाइनल सेमेस्टर भी चल रहा है तो आप इसका फॉर्म जो है बहुत आराम से फिल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर आप, आपको इनमें से किसी एक एग्जाम में क्वालिफाई होना पड़ेगा, that is for at least one national examination out of GATE, CSIR NET, JEST, उसके बाद फिर आपका ये हो गया TIFR NCVS का, ICMR JRF, DBT JRF हो गया, DST इंस्पायर हो गया। इनमें से किसी कोई एक एग्जाम जो है ये आपका क्लियर होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होगे, ठीक है। साथ में एज लिमिट जो है यहाँ पे as per the guidelines of CSIR NET और यूजीसी, मतलब बेसिकली जनरल कैटेगरी के लिए 28 इयर्स, ओबीसी के लिए 3 साल ज्यादा और एसटी एससी के लिए 5 साल और ज्यादा, तो ये इसकी एज लिमिट होगी, ठीक है। एप्लीकेशन एंड सिलेक्शन प्रोसीजर, देखो आपका जो यहाँ पे इसमें जो है ना, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट ऑफलाइन फिल करना है। मतलब बेसिकली आपको फॉर्म डाउनलोड करना है, फॉर्म डाउनलोड करने के बाद उसको फिल करना है। आपको बैंक में या कहीं, मतलब बैंक में जो एप्लीकेशन फी है वो आपको ऑनलाइन ट्रांसफर करना है। ट्रांसफर करने के बाद उसका जो ट्रांजैक्शन डिटेल्स है उसको प्रिंट आउट लेके फॉर्म के साथ अटैच करके बेसिकली इन्वेलप के अंदर डाल के उसको आपको सेंटर पे भेजना पड़ेगा। मतलब इसमें आपको भेजना पड़ेगा INST में, ठीक है, इसमें आपको भेजना पड़ेगा। तो इसका प्रोसीजर बिल्कुल अलग है। जैसे जनरली हम क्या करते हैं, ऑनलाइन फिल करते हैं, सब कुछ छोड़ देते हैं। यहां पे ऐसा नहीं है, यहां पे आपको ऑफलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो <clears throat> यार यही हो गया कि आपका जो देखो इसमें क्या क्या आपको डालना along with the self attested, देखो जो आपका फॉर्म होगा, फॉर्म के साथ साथ आपको self attested copy of age, educational qualification, final degree तक का जहां तक का आपका एक्सपीरियंस अगर आपका कोई है तो, एंड रिजर्वेशन कैटेगरी जो है इसके डॉक्यूमेंट जो है आपको यहाँ पे अटैच करने हैं और ये आपको भेजना है the director institute of nano science and technology, knowledge city, sector 81, Mohali, Punjab, ठीक है, पिन कोड आपका यहाँ पे मेंशन्ड है। और उसके ऊपर इन्वेलप के ऊपर आपको ये चीज लिखना पड़ेगा, that is for application for the PhD programme August 23। उसके बाद कैंडिडेट जो होंगे उनका शॉर्टलिस्ट किया जाएगा बेस्ड ऑन कि आपके पास क्या क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वगैरह क्या क्या है, परसेंटेज कितना है या आपकी रैंक कितनी है, उसके बेसिस पे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को मोहाली जाना पड़ेगा फॉर इंटरव्यू। उसके लिए कोई टीए वगैरह कुछ नहीं मिलेगा, बस जाना आपको, जाके वहां से वापस आ जाना इंटरव्यू देके, ठीक है। उसके बाद जब आपका सिलेक्शन अगर हो जाएगा तो सिलेक्शन होने के बाद जो है फिर आपको ईमेल वगैरह के थ्रू आपको बता दिया जाएगा। इंटरव्यू के डेट्स वगैरह भी नहीं आए हैं, ठीक है, इसमें कहीं नहीं है, तो आपको रेगुलर अपना ईमेल आईडी जो है वो देखते रहना या फिर इसकी वेबसाइट चेक करते रहना, वहां पे इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि आपका इंटरव्यू जो किस स्लॉट में और किस दिन है, तो उस दिन को आपको वहां पे जाना पड़ेगा, ठीक है।
अच्छा, ये आपका हो गया, हाँ ये सारी चीजें आपकी होगी। हाँ, एप्लीकेशन फी की बात कर लें, एप्लीकेशन फी जो है that is 590 for general category, OBC and EWS candidates and 295 for ST SC and P physically handicapped candidate, ठीक है। आपको जो पैसे ट्रांसफर करने हैं वो आपको इस अकाउंट पे ट्रांसफर करना है। Account name director INST Mohali, account number आपका ये दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, आईएफएससी कोड दिया हुआ आपका, बैंक दिया हुआ है, इसमें आप ये कर देना और इसका ट्रांजैक्शन डिटेल जो है उसमें डाल के इसको भेज देना, ठीक है। अच्छा, इसकी डेट जो थी, जिसकी जो लास्ट डेट है, मतलब फॉर्म पहुंच जाने का जो लास्ट डेट है that is twenty ninth of March 23। पहले ये फिफ्टींथ ऑफ मार्च था, इसको एक्सटेंड कर दिया गया, तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च तक का आपके पास टाइम है। उससे पहले पहले देखो स्पीड पोस्ट करोगे 4-5 दिन, मतलब अगर इधर से करते हो ईस्ट, मतलब अगर जैसे दिल्ली वगैरह से कहीं से करते हो तो 1-2 दिन में पहुंच जाएगा। अगर इधर कहीं से आप करो तो 4-5-6 दिन तक का टाइम जो है आप मान के चल सकते हो। तो कोशिश करना 22-23 तारीख तक इसका, इसका जो है फॉर्म जो है भर के फिल करके भेज देना इसको, ठीक है। आपको मैं फॉर्म का फॉर्मेट दिखा देता हूं। ये सारे टॉपिक्स हैं, इनमें से किसी टॉपिक में आप जो है PhD कर सकते हो, यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। ये सारे प्रोजेक्ट यहाँ पे चल रहे हैं, ठीक है, वो देख लेना आप। फॉर्म जो है वो कुछ देखने में ऐसा सा लगेगा, नैनो विज्ञान एंड प्रौद्योगिकी संस्थान, ठीक है, यहाँ पे संस्थान की स्पेलिंग गलत लिख रखी है, खैर जो भी है, ठीक है। तो आपका, आपको किसमें इंटरेस्ट है वो आप यहाँ पे फिल कर देना। एप्लीकेशन नंबर ये सब ऑफिस यूज है, ठीक है, आपका, आपको ये सारी चीजें फिल करनी है, आपका नाम वगैरह कुछ ऐसा कुछ नहीं है फॉर्म में। फॉर्म में सारी चीजें ऐसी है, सीरियल नंबर आपका हो गया, ये सारी चीजें आपको भरनी है, यार भर दोगे इसको आराम से भर देना बस, और उसको इसका प्रिंट आउट निकाल के इसको फॉर्म मतलब हाथ से फिल कर देना, और फिल करने के बाद फिर इनको बाय पोस्ट जो है आप भेज देना, स्पीड पोस्ट कुरियर जो ठीक लगे आप फिल कर देना। और फिर जो जो चीजें आपने यहाँ डाल रखी है उस पर सीधा यहाँ पे टिक टिक मार दोगे, ठीक है, कि हाँ ये ये चीज जो है हमने यहाँ पे भेज दिया, ठीक है, बस इतना ही करना है और कुछ भी नहीं करना। तो भाई ये था इस PhD के बारे में, ठीक है। ऐसे PhD ओपनिंग जो है अभी इंडिया के अलग-अलग कॉर्नर से बहुत ज्यादा निकल रहे हैं, ठीक है। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और ताकि ऐसे वीडियोस के इंफॉर्मेशन जो है या ऐसे PhD पोजीशन के इंफॉर्मेशन जो आपको टाइम से टाइम मिलते रहे, ठीक है। तो मिलते हैं आप लोगों के साथ बहुत जल्दी, तब तक के लिए tata, take care, bye bye and thank you.